हाँ तो आज अपने स्टार्ट कर देंगे 16.4 16.4 यानी 16.4 के अंदर अपन पढ़ने वाले हैं गोला, यानी स्पेयर ठीक है? गोला स्पेयर के अंदर आपको क्या क्या बातें ध्यान रखनी है? एक बार बेसिकली आपको जो स्टार्टिंग ये बातें पूरी सुना करो अच्छे से, ना? इसमें कैसे कैसे क्वेश्चन बनने के चांसेस हैं, वो अपन थोड़े फॉर्मूले देखते हैं। अब गोले में भी क्या होगा, एक तो स्पेयर खुद होगा, ठीक है, और एक होगा हेमिस्फेयर, ठीक है, ये दो बातें अपन को ध्यान रखनी है। हेमिस्फेयर का मतलब अर्धगोला, ठीक है। अब अपन दोनों के अगर फॉर्मूले कुछ देखें तो बेसिकली एक तो होता है कर्व्ड सरफेस एरिया, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल बोल दो चाहे कुल पृष्ठीय बोल दो, एक ही बात है। तो शॉर्ट में बोल देंगे सरफेस एरिया, यानी कि पृष्ठीय क्षेत्रफल। ये फॉर्मूला होगा इसका फोर पाई आर स्क्वायर, ठीक है। इसके बाद मैं अगर अर्धगोले की सरफेस एरिया का बात करूं, यानी कि वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल की बात करूं, तो वो होगा थ्री पाई आर स्क्वायर, ठीक है। इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, थ्री पाई आर स्क्वायर. इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, फोर पाई स्क्वायर। देखो ये तो मतलब पूरा गोला, ये मतलब आधा, आधा का मतलब कटोरे की शेप जो होती है आधी, ठीक है। अर्धगोला का मतलब बीचों बीच से दो टुकड़े, ठीक है। और एक फॉर्मूला तो याद हो गया, four pi square three pi square, साथ के साथ याद रखना। अच्छा, कुछ गलती होने के चांस ये रहेंगे कि अगर ये पूरा फोर पाई स्क्वायर तो आधा टू पाई, टू नहीं होगा, थ्री पाई आर स्क्वायर होगा, ठीक है, थोड़ा सा याद रखना। फिर दूसरा होता है वॉल्यूम, ठीक है। तो वॉल्यूम का मतलब आयतन, गोले का, गोले का आयतन स्फेयर, ठीक है, वॉल्यूम ऑफ स्फेयर। इसका फॉर्मूला हो जाएगा four upon three pi r cube, समझ पा रहे हो, फोर अपॉन थ्री, जैसे अपन कोन वगैरह में लिखते थे ना वन अपॉन थ्री, यहाँ पर फोर अपॉन थ्री है, तो यहाँ पर बेसिकली फोर है, फोर अपॉन थ्री है, वहाँ पर वन अपॉन थ्री था, तो ऐसा अपन थोड़ा कुछ सिस्टम बिठा सकते हो आप। इसका सरफेस, सॉरी वॉल्यूम हो जाएगा वॉल्यूम ऑफ हेमिस्फेयर, ठीक है, यानी कि अर्धगोले का आयतन। अर्धगोले का जो जहां पर फोर अपॉन थ्री है वहां है टू अपॉन थ्री, ठीक है, two upon three pi r cube. तो ये बेसिकली कुछ फॉर्मूले अपन को लर्न करने हैं। चार फॉर्मूले लर्न करोगे तो ऑलमोस्ट आपका ये वाली जो एक्सरसाइज 16.4 कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। अब अपन बात करते हैं आपके क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की, find the surface area and volume of sphere. Radius आपको 1.4 दे रखी है, यानी कि 1.4 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन ज्ञात कीजिए, ठीक है। चलो स्टार्टिंग में हमारे पास क्या क्या गिवन है वो बात लिखते हैं और सीधा आंसर आ जाएगा अपना, ठीक है। तो सबसे पहले हमारे पास क्या है, रेडियस, ठीक है, रेडियस ऑफ ए स्फीयर, यानी कि गोले की त्रिज्या, जिसको अपन आर से डिनोट करेंगे और वो हमें दे रखी है 1.4 सेंटीमीटर, ठीक है। और कुछ दे भी नहीं रखा, हमें चाहिए भी नहीं, समझ पा रहे हो, क्योंकि दोनों ही फॉर्मूले जो अपन वॉल्यूम का लगाएंगे, एक तो surface area, surface area of a sphere, ठीक है, यानी कि गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल, पृष्ठीय क्षेत्रफल। फॉर्मूला क्या होता है? फोर पाई आर स्क्वायर, ठीक है। तो फोर का तो फोर, पाई की जगह twenty two point seven, are की जगह one point four into one point four. Seven के टेबल से काट दो तो देखो यहाँ पर जीरो पॉइंट टू आ जाएगा। ये तो सिंपल सी बात है कि सात दूनी चौदह होता है, लेकिन one point starting point zero point आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद में इसको आप मल्टीप्लाई कर लो एटी एट। अच्छा, कुछ बच्चे पूछ रहे कि पॉइंट का मल्टीप्लाई करना मुश्किल है, पिछले वीडियो में कुछ कुछ लोगों ने पूछा। तो देखो बहुत ज़्यादा ईजी है, कोई बड़ी बात नहीं, प्रैक्टिस आप ही को करनी पड़ेगी। मैं सिस्टम बता सकता हूँ करना कैसे है। भाई आपको ये काटना नहीं आ रहा अगर आपको, तो ये मैंने ऐसे किया है, सेवन टेबल से वन पॉइंट फोर में डिवाइड किया। कहने का मतलब है सात का भाग एक में नहीं जाता, नहीं जाता तो फिर क्या करूँ, जब सात का भाग एक में नहीं जाता तो फिर मैं जाऊँगा फोर के पास, लेकिन फोर के पास जाने से पहले मुझे पॉइंट रोक लेगा, वो कहेगा नहीं तू तेरे को मेरे से आ, मेरे से होते हुए जाना पड़ेगा, ठीक है। तो फिर मैंने क्या किया कि यहाँ पर सात का भाग नहीं गया तो मैंने यहाँ लगा दिया जीरो और पॉइंट, यानी कि इस पॉइंट को ऐसा मान लो यहाँ लगा दिया। मेरी लैंग्वेज सीखोगे ज़िंदगी में भूलोगे नहीं। इस पॉइंट को मैंने यहाँ लगा दिया। अब इसका मतलब ये जो 14 था ना वो पूरा कंप्लीट, अब हमारे पास पूरा चौदह का चौदह हो गया, 14 का 14 हो गया, और सेवन टू ज़ा फोर्टीन होता ही है। समझ पा रहे हो? ये थोड़ा बेसिक कॉन्सेप्ट है। या फिर थोड़ा वो क्या कि अब मुश्किल पड़ेगा अगर आप इसको 1.4 के अपॉन पॉइंट रिमूव करके अपॉन 10 करते हो, फिर ऐसे टू की टेबल से काटते हो तो वो लंबा पड़ता है, उतना आपको करना भी नहीं चाहिए, टेंथ का लेवल भी नहीं है वो, वो भी हालांकि पैटर्न तो है, तरीका तो है, लेकिन जब सेवन टेबल से कट रहा होता है ना तो फिर अपन को ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। फिर भी कुछ बच्चे करें मल्टीप्लाई करके बताओ, तो इतने मैं सोचा टाइम वेस्ट नहीं होगा, अब मैं सारे मल्टीप्लाई आपको करके बता दूंगा, ठीक है। ये हो गया एटी एट, एटी एट को जीरो पॉइंट टू से करो, लेकिन मेरी टेक्निक को सीखते रहना कि हमेशा जो सेम टू सेम हो तो नीचे लिखा करो, हालांकि अभी तो एक ही वैल्यू है इसलिए मैंने नीचे लिख दी, कोई फर्क नहीं पड़ता। टू एट द सिक्सटीन, सिक्सटीन और एक सेवनटीन इंटू, फिर यहाँ जीरो से करेंगे तो हालांकि आए कोई मतलब नहीं है क्योंकि दो डिजिट है, लेकिन फिर भी पूरा बता देता हूँ। एक डिजिट बाद पॉइंट, ध्यान रखना पॉइंट राइट साइड से लगेगा इधर से, तो ये आ गया यहाँ तक, यहाँ तक पहुँच गया। अब सत्रह पॉइंट छः जो आया सेवनटीन पॉइंट सिक्स, इसको वन पॉइंट फोर से कर लो, ठीक है। तो ये हो गया ट्वेंटी फोर, दो हांसी लगी, दो कैरी लगी, अट्ठाईस और दो तीस, फिर तीन कैरी लग गई, फिर चार और तीन सात, ठीक है। फिर इसके नीचे मल्टीप्लाई, फिर ये वन से करने पर तो खैर जानते ही हो। कुछ बच्चे क्या करते हैं यहाँ पर पॉइंट लगाते हैं, यहाँ मिड में कहीं पॉइंट नहीं लगाना, पॉइंट सीधा नीचे लगाना है। फोर सिक्स फोर्टीन और टू, वन और टू, पॉइंट यहाँ के बाद में कितनी संख्या है एक, इसके बाद में कितने नंबर है एक, तो एक और एक दो के तो राइट साइड से दो डिजिट बाद पॉइंट, यानी कि twenty four point six four centimetre square आपका आंसर हो जाएगा। यानी वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल बोल दो, चाहे कर्व्ड सरफेस बोल दो, चाहे ओनली पृष्ठीय क्षेत्रफल बोल दो, बात एक ही, ठीक है। अब बात उसने पूछी वॉल्यूम भी निकालना है, तो वॉल्यूम भी निकाल लेते हैं। वॉल्यूम ऑफ ए स्फीयर, यानी कि गोले का आयतन। गोले का आयतन का फॉर्मूला होता है four upon three pi r cube, ठीक है। तो फोर अपॉन थ्री पाई की जगह बाईस बटे सात, आर कितना one point four into one point four into one point four, because तीन बार है, ठीक है। ओके, जीरो पॉइंट टू टाइम जो अपन ने अभी ऊपर सोल्व किया था। और इसके बाद में अगर मैं बात करूं तो one point four into one point four, यहाँ देखो फोर्टीन है, वन पॉइंट फोर का मतलब चौदह, अब फोर्टीन को फोर्टीन से करने पर आता है वन नाइन्टी सिक्स। तो ये कुछ स्क्वायर अगर आपने थर्टी तक लर्न कर ली हो तो ये बहुत सिंपल सी बात है, फोर्टीन को फोर्टीन से कर लो वन नाइन्टी सिक्स आ जाएगा। तो ये बहुत ईजीली टाइम बच गया। अब दो, एक इधर से दो संख्या बाद पॉइंट, इधर से दो संख्या बाद पॉइंट लगा दो, तो सीधा वन नाइन्टी सिक्स आ गया। कुछ थर्टी तक स्क्वायर लर्न करना, हालांकि इसकी भी शॉर्ट ट्रिक होती है लर्न करने की, वो मैं आपको वीडियो बना दूंगा जिसमें क्यूब और स्क्वायर आपको लर्न करना चाहेगा। इसको फिर करना है जीरो पॉइंट टू से, तो ये गया बारह, वन कैरी नाइनटीन है ना, हाँ, और फिर वन कैरी यानी कि थ्री, जीरो से तो क्या करने की जरूरत है, फिर भी चाहो तो कर लो। तो टू नाइन थ्री जीरो, एक दो तीन, तीन संख्या बाद पॉइंट, तो जीरो पॉइंट थ्री नाइन टू यहाँ तक आ गया। फिर इसको है एटी एट, एटी एट से सीधा कर लेते हैं और ठीक है, तो एटी एट से जीरो पॉइंट थ्री नाइन टू को एटी एट से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो आठ दूनी सोलह, आठ नौ बहत्तर, एक तिहत्तर, सेवेंटी थ्री, फिर चौबीस और सात इकतीस, तीन कैरी लग गई, फिर, फिर, अ, जीरो यानी कि तीन, ठीक है। तो अब एज इट इज वही आएगा सिक्स थ्री वन थ्री, तो सेम टू सेम वैल्यू को नीचे रखा और बहुत बेनिफिट होता है, नाइन फोर फोर थ्री, तीन संख्या बाद पॉइंट, तो thirty four point four nine two और नीचे है thirty four point four nine six sorry, और नीचे है थ्री। अभी थ्री से कर देंगे तो थ्री वन जा थ्री, फिर थ्री वन जा थ्री, पॉइंट एक बच गया, इधर फोर्टीन तो थ्री फोर जा ट्वेल्व, फिर बच गए दो, फिर वो हो गया ट्वेंटी नाइन के साथ थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, फिर बच गए दो, तो थ्री एट मतलब अप्रोक्स ये वैल्यू आ जाएगी, ग्यारह पॉइंट कुछ वैल्यू आ जाएगी। इसको राउंड फिगर में अपन ग्यारह पॉइंट पाँच भी बोल सकते हैं, लेकिन इतना भी ठीक है। तो ये सेंटीमीटर क्यूब लगा देना, ये क्योंकि वॉल्यूम है तो वॉल्यूम के अंदर यानी आयतन सेंटीमीटर क्यूब, हिंदी वाले बच्चे घन सेंटीमीटर भी लिख सकते हैं। तो ये तो कुछ मल्टीप्लाई था, मैंने बिल्कुल आपको बिल्कुल जीरो लेवल से बता दिया है, ठीक है। ये था आपका क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। ऐसे ही क्वेश्चन नंबर सेकंड आपका ये कह रहा है कि find the volume of the sphere whose surface area is six one six centimetre square, यानी कि गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल आपको छह सौ सोलह वर्ग सेंटीमीटर दे रखा है और गोले का आयतन ज्ञात करना है। मैंने सिंपल से इस पूरे चैप्टर में आपको ट्रिक बता रखी है कि जो चीज गिवन है फॉर्मूला उसी का लगाना है, जो चीज दी हुई है फॉर्मूला सूत्र उसी का लगाना है। क्या दिया हुआ है हमें, हमें दे रखा है सरफेस एरिया, ठीक है, यानी कि, अ, surface area of a sphere, ठीक है, एक गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल दे रखा है 616 सेंटीमीटर स्क्वायर। ओके, और हम जानते हैं कि गोले का सरफेस एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, four pi R square. Four pi R square भी छह सौ सोलह होगा फिर, ठीक है। फोर का तो फोर, पाई की जगह बाईस बटे सात, आर स्क्वायर नहीं है क्योंकि आर तो पूछ रहा है, वरना तो फिर क्या सब कुछ दे देगा तो क्या पूछेगा, ठीक है। फिर अपन करेंगे इसको R square equals to six one six अपनी जगह इनका कर देंगे अपन रेसिप्रोकल, तो सेवन तो ऊपर और बाईस और चार नीचे, ठीक है। अब देखो यहाँ पर फोर है तो फोर की टेबल इसमें जाएगा डिवाइड, कैसे कि अगर लास्ट के दो डिजिट, मेरी बात सुनना, कितनी भी बड़ी संख्या हो, लास्ट के दो डिजिट में अगर चार का जाता है तो पूरी संख्या में भी चार का जाएगा, ये चार के लिए ट्रिक है, ठीक है। तो चार की टेबल इसको काट दो आप, फोर वन जा फोर, चार कम चार बच के दो, फिर बन गए बीस इक्कीस, तो फोर फाइव जा ट्वेंटी बच गया और फोर फोर जा सिक्सटीन। और ये आपको पता ही बाईस का सात बार एक सौ चौवन, मैंने बहुत बार बता दिया कि ट्रिक लर्न कर लो। तो आर स्क्वायर की वैल्यू क्या आ गई, सेवन इंटू सेवन, ठीक है, दो बार सात सात है ना, तो सिंपल है, आर आपको पता है स्क्वायर दूर जाएगा रूट में, ठीक है। तो आर की वैल्यू क्या आ गई सात, क्यों आई, क्योंकि जब दो का एक जोड़ा बन जाता है तो रूट के बाहर आ जाती है एक वैल्यू, तो यानी कि आर रेडियस त्रिज्या हमारे पास आ गई सात। उसके बाद में हमें निकालना है इसका वॉल्यूम, ठीक है। तो वॉल्यूम ऑफ स्फीयर यानी कि गोले का आयतन, और गोले का आयतन का फॉर्मूला होता है four upon three pi R cube, ठीक है। तो फोर अपॉन थ्री पाई की जगह बाईस बटे सात, आर अभी भी निकाला था सेवन, लेकिन वो क्यूब है इसलिए तीन बार लिख देंगे, ठीक है। इस सात से सात कट गया और कोई नहीं कट रहा, तो सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, वहाँ तो हो गया फोर्टी नाइन, और बाईस को चार से करेंगे तो यहाँ हो गया एटी एट, अट्ठासी। अब मैंने एटी एट नीचे क्यों लिखा, क्योंकि मल्टीप्लाई करने में ईजी पड़ेगा, सेम टू सेम वैल्यू है, क्योंकि एक ही बार करना है उसके बाद तो सेम टू सेम लिखना है। आठ नौ बहत्तर, सात बार, आठ चौक बत्तीस और सात थर्टी नाइन। अब एज इट इज़ है ना, कितनी सिंपल छोटी छोटी बातें बताता हूँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कोई नहीं बताएगा आपको। दो नौ दो ग्यारह, फिर यहाँ से लग गई एक, तो ये हो गया तेरह, फिर यहाँ से लग गई फोर, यानी कि फोर थ्री वन टू तो ऊपर है नीचे आ गया थ्री, इसका आप डिवाइड कर लो, थ्री वन जा थ्री, तीन एकम तीन, फिर बच गया एक तो बन गए तेरह, फिर थ्री फोर जा ट्वेल्व, फिर बच गया एक, समझ पा रहे हो ना, फिर हो गया इलेवन, तो थ्री थ्री जा नाइन, ठीक है, फिर बच गए दो, फिर थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, फिर बच गया एक, यानी कि दस, तो तीन तीन आता रहेगा, क्योंकि आपको पता है दस के बाद तो तीन तीन लिख सकते हो कंटिन्यूटी, ठीक है, ये कंटिन्यू रहेगा। सेंटीमीटर क्यूब या फिर घन सेंटीमीटर। किन्हीं किन्हीं बच्चों को क्या होता है कि ये जो डिवाइड करते हैं ना मल्टीप्लाई, और इसमें भी प्रॉब्लम है। तो मैं आपको छोटी सी बात बताऊँ, क्योंकि मैंने कुछ कमेंट देखे थे, कुछ कमेंट बच्चों के आ रहे थे कि सर मल्टीप्लाई करके बताओ, तो हालांकि मैंने बता दिया, अगर ये आपको डायरेक्ट करना नहीं आता, किन्हीं किन्हीं बच्चों के साथ होता है, तो वो ऐसा कर लेना, थोड़ी स्पीड रखना एग्जाम के अंदर, ठीक है। जैसे तीन एकम तीन, ठीक है, बच गया एक, अब इस तीन को उतारेंगे अपन, ये हो गया फोर टाइम, बच गया एक, उसको उतारेंगे फिर थ्री जा नाइन, ठीक है, फिर बच गए दो, अब इसको उतारेंगे तो अब आपको पता है तीन सत्ते इक्कीस, फिर बच गया एक, लग गया पॉइंट ज़ीरो, अब कितनी बार, तीन बार, तीन तीन हो, फिर एक बचे है, फिर जीरो तीन तीन हो, ये आता रहता। ये इस तरीके से मैंने किया है। तो कोई बच्चे अगर दिक्कत हो, इश्यू हो, तो वो इस तरीके से अपना रफ में साइड में कहीं पर कर सकता है। तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर सेकंड। ऐसे यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थ्री है, बस इसके अंदर स्क्वायर की जगह हेमिस्फेयर है, ठीक है, यानी गोले की जगह क्या आ गया, आ गया अर्धगोला आ गया। फाइंड द सरफेस एरिया, यानी कि वही वक्र पृष्ठीय क्षेत्र या पृष्ठीय क्षेत्र बोल दो, इसमें तो एक ही बात होती है, चाहे टोटल सरफेस एरिया बोल दो चाहे सरफेस एरिया बोल दो, गोला तो एक ही एक ही होता है। फिर हेमिस्फेयर यानी कि सॉरी हेमिस्फेयर का और क्या, वॉल्यूम, वॉल्यूम का मतलब आयतन। तो दो बातें पूछिए, अर्धगोले की त्रिज्या दे रखी है चार पॉइंट पाँच सेंटीमीटर और पृष्ठीय क्षेत्र पर आयतन हमें निकालना है। सिंपल है, मैंने फॉर्मूले आपको दोनों बता रखे। क्या हमें जो चीज़ गिवन है सबसे पहले वो उठाओ, रेडियस, और कुछ चाहिए भी नहीं, रेडियस ऑफ हेमिस्फेयर यानी कि अर्धगोले की त्रिज्या, ठीक है, अर्धगोले की त्रिज्या कितनी दे रखी है हमें, जिसको अपन आर से दिखाएंगे वो दे रखी है फोर पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, ठीक है। अब बात करते हैं surface area, surface area of hemisphere, आपको पूरा लिखना है, मैं थोड़ा शॉर्ट में लिख रहा हूँ, ठीक है। अर्ध गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल वो होता है थ्री पाई आर स्क्वायर, ठीक है, थ्री पाई आर स्क्वायर होता है। अभी भी लर्न किया था अपन ने, यहाँ फॉर्मूला अप्लाई कर देंगे, थ्री पाई की जगह बाईस बटे सात, R four point five into four point five because R square है, ठीक है, हाँ फोर पॉइंट फाइव। अब इसको कोई कट रहा हो तो काट दो, कोई सी वैल्यू नहीं कटेगी, तो यहाँ पर पैंतालीस को पैंतालीस से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है, पच्चीस दो बीस और दो बाईस, यहाँ गया बीस दो सोलह और दो अट्ठारह, पाँच दो दस, यहाँ से लगी एक, यहाँ पर दो संख्या बाद पॉइंट हो तो बीस पॉइंट पच्चीस, बीस पॉइंट दो पाँच, इसके बाद में ये हो गया सिक्सटी सिक्स, यहाँ छियासठ से करना पड़ेगा, तो ये हो गया तीस तीन बारह तीन पंद्रह, फिर बारह, सेम टू सेम आएगा zero five one two one, zero five six three three one, दो डिजिट बाद में पॉइंट, बिकॉज यहाँ पॉइंट है तो ये दो डिजिट बाद पॉइंट आ जाएगा। एक सौ तैंतीस, तेरह, सॉरी, एक हज़ार तीन सौ छत्तीस, एक हज़ार तीन सौ छत्तीस पॉइंट फाइव ज़ीरो को अपन मल्टी, सॉरी डिवाइड कर देंगे सेवन से, क्योंकि नीचे सात है तो सात एकम सात, सेवन वन सेवन, ठीक है। इसके बाद में क्या बच गया, छः, छः उतार लिया अपन ने तीन, तो सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री, सात नौ तिरसठ, कंप्लीट हो गया तो कुछ नहीं बचा। इसके बाद इस छः का नंबर आया, ठीक है। अब यहाँ पर सेवन का छः में नहीं जाता, लेकिन यहाँ जीरो भरना है और ये आप गलती करेंगे क्योंकि आप डायरेक्ट नेक्स्ट नंबर उतारते हो, क्योंकि यहाँ जब ओरिजिनल नंबर, मेरी बात को टेक्निक को समझना, ओरिजिनल नंबर का मतलब अगर यहाँ का कोई नंबर यहाँ पर उतारा हुआ और फिर डिवाइड नहीं जा रहा हो तो फिर एक बार जीरो पहले, ठीक है ना। हाँ, अब ये पॉइंट तो यहाँ पर भी पॉइंट, यानी कि ऐसा मान लो कि यहाँ का पॉइंट ऊपर चला गया, यहाँ पर पॉइंट अब नहीं रहा, ये मान के चलना है। अब नंबर आया फाइव का, फिर सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री, सात नौ तिरसठ होता ही है, फिर बच गए दो, उतारा जीरो, तो सात दूनी चौदह, ठीक है, फिर बच गया सिक्स, ऑटोमेटिक ज़ीरो आ जाता है फिर तो। सेवन एट ज़ा फिफ्टी सिक्स आता रहेगा, यानी कि अपने अप्रोक्स वैल्यू लेके चलते हैं इसकी, जो आएगा आपका आंसर। ये तो सब मल्टीप्लाई है भाई, है ना, प्रैक्टिस करने के लिए। आंसर जो आया हुआ है one ninety point nine two, बहुत है इतना सेंटीमीटर स्क्वायर, या फिर हिंदी वाले बच्चे लिख सकते हैं वर्ग सेंटीमीटर। देख लो मैंने पूरा कंप्लीटली आपको बता दिया, ठीक है। इसके बाद मैं बात करता हूँ आपके वॉल्यूम की, ठीक है। तो वॉल्यूम ऑफ हेमिस्फेयर, हेमिस्फेयर यानी कि अर्ध गोले का आयतन, और इसका फॉर्मूला होता है two upon three pi r cube. जहां पर पूरे गोले का four upon three pi r cube होता है, इसका two upon three pi r cube होता है। Two upon three into pi की जगह बाईस बटे सात इंटू आर, आर अपना क्या था फोर पॉइंट फाइव, ठीक है, four point five into four point five into four point five, because तीन बार है। चलो अब की बार थोड़ा और कॉम्प्लिकेटेड हो गया, कोई कट तो रहा नहीं है। इसको इससे करेंगे तो यह आया दो हज़ार पच्चीस, फोर्टी फाइव किया था ना, तो दो हज़ार पच्चीस का मतलब twenty point two zero, twenty point two zero तो यहाँ पर आ गया, सॉरी वो ट्वेंटी पॉइंट टू फाइव। इसके बाद में करेंगे अपन इसको फिर से, तो यहाँ पर आएगा पच्चीस दो दस दो बारह, फिर एक और फाइव टू ज़ा टेन, ठीक है। इसके बाद में फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, फिर टू कैरी, चार दूनी आठ दो दस, फिर यहाँ से लगी एक, फिर चार दूनी आठ, ठीक है। तो ये आ गया आपका पाँच दो एक एक और नाइन, तीन डिजिट बाद एक दो तीन, इधर से तीन डिजिट बाद में पॉइंट लग जाएगा, ठीक है। यहाँ तक पहुँच गए। इसके बाद में इन दोनों को अपन कर लेंगे फोर्टी फोर, बाईस और दो कितने हो जाते हैं फोर्टी फोर, तो फोर्टी फोर से कर लो। तो ये हो गया आपका पाँच चौक बीस, यहाँ से लगी दो, आठ दो दस, फिर यहाँ से लग जाएगी एक, या चार और एक पाँच, फिर फोर और चार नम छत्तीस, फोर नाइन थर्टी सिक्स। इसके बाद में zero zero five four six और थ्री, ठीक है। इसके बाद में आप लिख लो इसको zero zero five nine ten, फिर टेन फोर। देन पॉइंट कहाँ लगेगा, पॉइंट लगेगा आपका तीन डिजिट बाद, वन टू थ्री, ठीक है। तो यहाँ पॉइंट आ जाएगा फोर हंड्रेड नाइन पॉइंट फाइव, बाद में ज़ीरो ज़ीरो का कोई मतलब नहीं है, और थ्री और सेवन का ट्वेंटी वन से हम इसको डिवाइड करना है, ट्वेंटी वन से, ठीक है। नीचे ट्वेंटी वन ही बचा, इसका अपन डिवाइड करते हैं। मैं पूरा सिस्टम ढंग से बता रहा हूँ क्योंकि बच्चे कमेंट आ रहे थे कि मल्टीप्लाई करके ही बताओ, इसलिए कराना पड़ रहा है, वरना तो आप समझते हो प्रैक्टिस तो आप ही करनी है, लेकिन मेरी अकॉर्डिंग थोड़ी स्पीड बढ़ जाएगी आपकी, और कोई बात नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पर मैं ट्वेंटी वन से इसको मल्टीप्लाई करूँ तो ट्वेंटी वन का फोर्टी में एक बार चला जाएगा, ठीक है। पीछे क्या बच गया नाइन्टी, सॉरी नाइनटीन, फिर आ जाएगा ज़ीरो, तो वन नाइन बार आपको पता है वन एटी नाइन होता है, इक्कीस नम, टेबल थोड़ी बहुत याद होती होगी तो काम चल जाएगा। फिर अब इस यहाँ पर क्या बच गया, हाँ अब यहाँ बच गया वन, अब आएगा इस नाइन का नंबर। तो मैंने कहा था ओरिजिनल नंबर अगर यहाँ पर हो कमी पड़ गई हो तो पहले ज़ीरो भरना पड़ेगा, ठीक है। फिर ज़ीरो बढ़ते ये वाला पॉइंट ऊपर चला गया और फिर यहाँ ये आ जाएगा नेक्स्ट नंबर यानी कि फाइव, ठीक है। तो फिर ट्वेंटी वन का फिर कितनी बार जाएगा वन नाइन्टी फाइव, लगभग लगभग नाइन टाइम, फिर एट्टी नाइन, ठीक है। फिर कितना बच गया सिक्स, ऑटोमेटिक ज़ीरो, तो इक्कीस दूना बयालीस, लगभग दो बार, ठीक है। तो बहुत है इतना पॉइंट के बाद में। इसका मतलब दोनों आंसर सेम आ रहे हैं, वेरी गुड, यानी कि इसका आंसर भी 190.92 सेंटीमीटर, इसका बस इतना सा है कि इसके अंदर सेंटीमीटर क्यूब है, 190.92 सेंटीमीटर क्यूब, यानी कि घन सेंटीमीटर आपका इसका वॉल्यूम हो जाएगा। इस मल्टीप्लाई के लिए आपको हमेशा प्रैक्टिस करनी है, कुछ भी वैल्यू ले लो, है ना, और उससे और मल्टीप्लाई करते रहा करो जब भी टाइम मिले, कोई रफ कॉपी ले लो, उठाओ, मल्टीप्लाई करता है स्पीड बढ़े, ठीक है। और कुछ टेबल, टेबल भी आपको लर्न करनी है। तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर थ्री। ऐसे यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फोर है, find the surface area of a sphere whose volume is इतना। अच्छा एक गोला, ये बात गोला नहीं है, हेमिस्फीयर नहीं है, ठीक है। यानी कि एक सरफेस एरिया आपको निकालना है, गोले का आयतन आपको दे रखा है, ठीक है, बहुत ईजी है। सेम टू सेम क्या करा इस बार, वॉल्यूम दे दिया और सरफेस एरिया पूछ लेंगे, आयतन देखिए पृष्ठ क्षेत्रफल पूछ लिया। लेकिन मैंने आपको एक ट्रिक बता रखी है, कौन सी, कि जो चीज़ दी हुई है फॉर्मूला उसी का लगाएंगे, ठीक है। तो वॉल्यूम ऑफ स्फीयर यानी कि गोले का आयतन, और गोले का आयतन कितना दे रखा है, थ्री एट अड़तीस हज़ार आठ सौ आठ सेंटीमीटर क्यूब या फिर घन सेंटीमीटर, ठीक है, घन सेंटीमीटर। एक बार हिंदी में लिख देता हूँ। गोले का आयतन का फॉर्मूला होता है आपको पता ही है, four upon three pi r cube बराबर अड़तीस आठ सौ आठ, क्योंकि हमें पता है जो चीज़ दे रखी थी फॉर्मूला उसी का लगाएंगे। ये हमें, अच्छा ये फॉर्मूला लगाने से क्या बेनिफिट होगा, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन में मोस्ट प्रोबेबल है कि आपको आर नहीं देगा वो, तो इससे हम आर निकाल लेंगे, ठीक है। और आर निकलने के बाद में इसने क्या पूछा था, पृष्ठीय क्षेत्रफल, यानी कि फोर पाई आर स्क्वायर लगा देंगे, आर की तो जरूरत पड़ेगी, आर ही तो चाहिए, आर निकाल लेंगे यहाँ से। तो फोर अपॉन थ्री पाई की जगह बाईस बटे सात, ठीक है। आप चाहो तो पाई की वैल्यू ना भी रखो यहाँ पर, लेकिन, लेकिन आर रखनी पड़ेगी आर को सॉल्व करने के लिए, ठीक है। इंटू आर क्यूब बराबर अड़तीस हज़ार आठ सौ आठ। पाई की वैल्यू जरूर रखना बिकॉज आर की वैल्यू कंप्लीट निकालनी है पर। इसके बाद देखो आर क्यूब बराबर अड़तीस हज़ार आठ सौ आठ, इधर जाएगा तो रेसिप्रोकल हो जाएगा क्या कि थ्री और सेवन तो हो जाएगा, चला जाएगा ऊपर, और नीचे आ जाएगा चार इंटू बाईस, फोर इंटू ट्वेंटी टू नीचे आ जाएगा, रेसिप्रोकल हो जाएगा। फिर कुछ कट रहा हो तो काट दो, जैसे लास्ट के दो डिजिट में चार का जा रहा है कि जा रहा है तो पूरी वॉल्यूम में जाएगा, ठीक है। तो चार नम छत्तीस, फोर नाइन जा थर्टी सिक्स, बच गया दो, फोर सेवन जा ट्वेंटी एट, फिर ज़ीरो और टू, ठीक है। चलो ये तो हो गया अपना फोर के टेबल से। फिर इसके बाद में अपन ट्राई करते हैं टू के टेबल से, हालांकि टू के टेबल से जाएगा लास्ट में टू ही दिख ही रहा है, तो इलेवन और टू से ये चला जाएगा, टू फोर ज़ा एट, टू एट ज़ा सिक्सटीन, ठीक है। फिर बच गया टू फाइव ज़ा टेन और टू वन ज़ा टू। अब ग्यारह बचा है, क्या इलेवन का चला जाएगा क्या, इलेवन फोर ज़ा फोर्टी फोर, बच गए अपने चार, फिर अब फोर जहाँ चला बिल्कुल एग्जैक्ट, यानी इलेवन फोर ज़ा फोर्टी फोर, ग्यारह चौक चौवालीस, फिर बच गए चार, वो हो गए पैंतालीस। फिर इलेवन फोर जा फोर्टी फोर, बच गया एक, और वो लास्ट में एक था, वो बन गया ग्यारह और ग्यारह एकम ग्यारह। वेरी गुड, समझ में आ गई, पूरा पूरा चला गया। अब सुनो, R cube equals to only four, अपने पास बचा फोर फोर वन तो यहाँ, फोर फोर वन तो यहाँ, और थ्री इंटू सेवन यहाँ बच गया, थ्री इंटू सेवन। बहुत ईजी है, अब कॉन्सेप्ट समझना, यहाँ पर स्क्वायर नहीं है, क्यूब है। तो अब देखो फिर भी इधर तो भेजना पड़ेगा, तो होता है क्या है कि यहाँ छोटा सा तीन लिखना है आपको, यानी कि ये अब जो अपन कर रहे हैं ना, वो कर रहे हैं अपन आर क्यूब, यानी कि तीन तीन के जोड़े बनाने हैं। मेरी बात फिर समझ रहे हो? आर स्क्वायर होता तो दो दो के जोड़े बनते थे, एक वैल्यू बाहर आ जाती, हर जोड़ा की, हर जोड़े बनते एक वैल्यू बाहर, इसमें तीन तीन के जोड़े बनते हैं वैल्यू बाहर, ठीक है। तो अब देखो क्या होगा, इसका भी एक टेक्निक बताता हूँ आपको। पता है मैंने आपको तीस तक लर्न करने के लिए बोल रखा है, इक्कीस का स्क्वायर होता है फोर फोर वन, भाई इक्कीस का स्क्वायर होता है फोर फोर वन, तो क्या मैं फोर फोर वन को इक्कीस इंटू इक्कीस लिख दूँ, क्योंकि इक्कीस इंटू इक्कीस फोर फोर वन होता है, इंटू ये कितना इक्कीस। मेरी बात समझ में आ गई? बहुत ही परफेक्ट तरीका है ये, बहुत ही परफेक्ट। इसको लिख सकते हैं इक्कीस इंटू इक्कीस, एक इक्कीस में वो मिल गया, तो हमें तीन का ही तो जोड़ा बनाना था, तीन का जोड़ा बन गया, तो आर की वैल्यू कितनी आ गई, only for twenty one centimetre, centimetre ना, हाँ सेंटीमीटर, तो आर की वैल्यू आ गई इक्कीस सेंटीमीटर, क्योंकि तीन का जोड़ा इसके अंदर बनाना है। बहुत ईजी। अब इसके अंदर, इसके बाद अपन क्या निकालना है, पृष्ठीय क्षेत्रफल, तो गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल यानी कि सरफेस एरिया ऑफ स्फीयर, और वो होता है फोर पाई आर स्क्वायर, ठीक है। तो फोर का तो फोर, पाई की जगह बाईस बटे सात इंटू आर अभी भी अपन निकाला था इक्कीस इंटू इक्कीस, ट्वेंटी वन इंटू ट्वेंटी वन, इससे ही कट जाएगा तीन बार, ओके, और तो कुछ नहीं है, सही है, सिक्सटी थ्री और एटी एट, यानी कि सिक्सटी थ्री को एटी एट से मल्टीप्लाई करना है, एटी एट नीचे रखना है, फिर बोल रहा हूँ क्योंकि ईजी पड़ेगा। आठ तीन चौबीस, दो फोर्टी एट अड़तालीस और दो पचास, तो फोर जीरो फाइव यानी कि फोर फोर फाइव फाइव, पचपन चवालीस, पचपन चवालीस सेंटीमीटर स्क्वायर आपका इसका सरफेस एरिया यानी कि पृष्ठीय क्षेत्रफल हो जाएगा। ये था आपका काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नंबर फोर।